नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तेईस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में हायर अथॉरिटी पोस्ट के लिए ये प्रिपरेशन कर रही हैं, जिसमें यूपीएससी भी शामिल है और भी बहुत से सरकारी नौकरी के विषय में ये जानना चाह रही हैं कि मैं किस लेवल की नौकरी तक पहुंच पाऊंगी। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर विचार किया जाएगा। दूसरा हेल्थ, तीसरा आपका करियर तो मैंने बता ही दिया, आपकी मैरिज को लेके इनके क्वेश्चंस हैं, और चौथा क्वेश्चन है ज़िंदगी पर क्या तरक्की मिलेगी और क्या कुछ ये कर पाएंगी। तो ये हथेली देखा जो मैंने ना, मज़ा आ गया हमें, ज़बरदस्त हथेली है, अद्भुत योग संयोग हथेली पर मौजूद है। fateline इनकी ज़बरदस्त है, जिसको हम भाग्य रेखा भी कहते हैं। तो अद्भुत भाग्य रेखा हथेली पर मौजूद ऐसी महिलाएं या पुरुष जिनके हथेली पर भी ये रेखाएं मौजूद हों, उनकी तरक्की तो तय है, उनकी तरक्की तो तय है, इसमें कोई डाउट नहीं है। महालक्ष्मी की असीम कृपा आप पर बनी रहती है, धन दान के लिए ज़्यादा सोचने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ती है। तो आइए देखते हैं इसमें ऐसा क्या खास बात था, और उसके बाद इनके प्रश्नों की तरफ चलेंगे। पहले इनके पॉजिटिव चीज़ों को दिखाऊंगा, सेकेंडली इनके क्वेश्चंस पर चलूंगा, थर्ड इनके जो भी नेगेटिव चीज़ है उसको दिखा के उपाय दूंगा, चौथा सबसे महत्वपूर्ण आपके हथेली के विश्लेषण को किया जाएगा बड़े ही बारीकी से। तो एक चीज़ इनके मन में और डाउट्स थे, तो उस डाउट्स को मैं क्लियर करना चाहूँगा। इन्होंने मुझे कहा कि गुरुजी, हथेली दिखाने से क्या रेखाएं बदल जाती हैं? क्या रेखाएं, किसी पंडित ने इनको कह दिया कि हथेली मत दिखाना कभी, आपकी रेखाएं छीन ली जाएंगी। देखिए ऐसा कुछ भी नहीं होता। एक नॉर्मल कॉन्सेप्ट आप समझ के रखिए कि आपका भाग्य और आपका ज्ञान आपसे कोई भी नहीं ले सकता, इसलिए इस मिथ में कोई ना जिए। हालांकि इस बात को बोलने का मेरा दो तीन मकसद था, बहुत से लोगों ने ये बातें हमारे से करी है और मैं इस विषय पर बात जरूर से करना चाह रहा था किसी वीडियो में, और इन्होंने तो प्रत्यक्ष रूप से ही क्वेश्चन पूछ लिया हमारे से। तो मैं बताना चाहूँगा आपको, ऐसा कुछ भी नहीं है, फालतू की भ्रांति में ना रहें। और एक क्वेश्चन इन्होंने और पूछा बड़े ही आ, साई नेचर से कि किसी ने मेरा हाथ देख के कह दिया आपकी हथेली तो पे तो बहुत लाइन्स है, आप क्या तो ज़िंदगी में कुछ हो ही नहीं सकता, आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, छी कितनी ख़राब हथेली है। ऐसे ही किसी ने इनको डायरेक्टली इनके मुंह पे कह दिया, और मैं कहना चाहता हूँ कि वो पागल था, उसको समझदारी नहीं है, तो उसकी बातों को दिमाग पे नहीं लेना, ना दिल पे लेना है, दिमाग से निकाल देना है, क्योंकि आपकी हथेली पर ऐसी कोई भी अवस्था नहीं बनी है। आपकी हथेली पर इवन ज़्यादा अच्छी कंडीशंस मौजूद है। आप देख के खुद फील करेंगे कि वो कितना बड़ा फ्रॉड था जिसने आपको ये बातें करी। मैं ऐसे लोगों का कभी भी सपोर्ट नहीं करता, न ना मैं आप लोगों से करवाने के लिए बोलता हूँ। ऐसे लोगों को जितना सपोर्ट करेंगे ये आपके ऊपर ही चढ़ के आपको ही परेशान करेंगे।
तो ऐसे लोगों से दूरी बना के रखें जो ऐसी बातों का संबोधन करते हैं, क्योंकि तर्क वितर्क करने के लिए ज्ञान की आवश्यक आवश्यकता है जो कि बहुत ज़रूरी है। तो जो अज्ञानी पुरुष ही पहले नज़र में देख के ऐसी बातें कह सकते हैं, और इस हथेली के लिए, इस हथेली पर तो इतनी अच्छी अवस्था बनी हुई है, इस पे किसके लिए कहना अनर्थ वाली बात है। तो आइए देखते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, मन में ना रखें। आपकी हथेली क्यों अच्छी है, मैंने ऐसा क्यों कहा, ऐसी इसकी क्या वजह थी, तो देखते हैं। तो सबसे पहले देखो fateline, क्या जबरदस्त fateline है। हाँ, रेखाएं आपकी हथेली पर बहुत सी हैं, लेकिन प्रॉब्लम वाली नहीं, पॉजिटिव वाली। मैं दिखाऊंगा, बस देखने का प्रयास करना। स्ट्रांग आपकी भाग्य रेखा जो कि आपके जिंदगी के लास्ट तक गई है, ये पहला चीज। सबसे पहला आपने क्या देखा, आपकी भाग्य रेखा जो कि अद्भुत है। सेकेंड आप देखो तो अपने हथेली पर सूर्य रेखा। सूर्य रेखा पर एक क्वेश्चन और था कि इनको ऐसा फील हो रहा है कि सूर्य रेखा पर क्रॉस बना हुआ है। इससे पता नहीं कौन सी वीडियोस आप देख रही हैं और कौन ऐसे बातें रख रहा है और कौन ऐसी बातें कर रहा है कि सूर्य रेखा पर क्रॉस बन जाएगा तो आपकी ज़िंदगी नर्क हो जाएगी, आप, आप कुछ नहीं कर पाओगे। ऐसा कुछ भी नहीं है। ये क्रॉस नहीं, इवन एक लाइन है जिसने इसको पार किया। और अगर मैं ठीक से फील कर रहा हूं ना, तो देखो यहां पर से एक बड़ी सूर्य रेखा आपकी है और ये लाइन यहीं पर आके रुक गई है, ये लाइन यहीं पर आके रुक गई है, हल्की सी यहाँ से निकली है। तो इसके लिए मैं आपको एक समझाने का तरीका बताना चाहता हूँ और एक दिखाना भी चाहता हूँ एक नज़रिया। आप इसी रेखा को फील करो, ये रेखा कितनी यहाँ से स्ट्रेंथ वाली है, यहाँ पर से देखो कितनी कम स्ट्रेंथ हो गई। तो इस रेखा ने इस सूर्य रेखा को काट नहीं पाया। अगर ऐसी ऐसी तीन चार रेखाएं भी आपके हथेली पर काटती ना, ऐसे करके देख लो, या तीन चार क्रॉस भी दूसरे palmist के अंदाज में मैं अगर बोलूं तो कोई फर्क नहीं पड़ता इसके रिगार्डिंग, क्योंकि एक स्ट्रांग सूर्य रेखा पर दो तीन कट्स हो ही जाएंगे तो क्या दिक्कत है। थोड़ी बहुत कंसंट्रेशन इश्यूज होगी, उसको आप बहुत ही आराम से उपाय करके ठीक कर सकती हैं। और आपके लिए तो एक खुशखबरी ही मैं देना चाहता हूं कि आपकी हथेली पर ऐसी कोई भी गड़बड़ अवस्था नहीं है, कोई क्रॉस नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसको मन से यथाशीघ्र निकालने का प्रयास करें और निकाल ही ले तो बढ़िया रहेगा, फालतू की बातें मन में रख के कोई फ़ायदा है नहीं, इसके लिए कोई टेंशन नहीं है। और मैं पॉजिटिव योग की अगर बात कर लूँ तो स्ट्रांग सूर्य रेखा आपकी, और यहाँ पर से देखो तो एक ज़बरदस्त मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग, क्या खतरनाक, मतलब सूर्य रेखा भाग्य रेखा के साथ अद्भुत है। यहाँ से भी एक देखो ब्रांचेस से है, और ये एक और भाग्य रेखा का सूर्य रेखा का ब्रांच है, ये सूर्य रेखा को ही करके मैं डिनोट करता हूँ। देखो कितना स्ट्रांग है, जो कि वी नुमा आकृति आपके हथेली पर बनाई हुई है भाग्य रेखा के साथ। तो ये पॉजिटिव योग है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर से भी एक सूर्य रेखा आप देखो, एक स्ट्रांग सूर्य रेखा है, यहाँ पर से भी एक सूर्य रेखा आगे से बन रही है। तरक्की तो आपको मिलेगा, इस एज में इतनी अच्छी सूर्य रेखा बन जाना बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात होती है। और देखो स्ट्रांग बुध रेखा, कौन पागल कहता है कि आपकी हथेली अच्छी नहीं है, स्ट्रांग आपकी देखो बुध रेखा, और मतलब क्या गजब है। यहां से भी एक रेखा निकल के आपके आगे चल रही है। ये सारे पॉजिटिव लाइन है, सारे के फल को बताया जाएगा निसंदेह।
और इस रेखा के साथ देखो तो एक स्टार भी बना हुआ है। ये भी बहुत रेयरेस्ट साइन है जो कि हथेली पर देखने को मिलता है। और यहाँ से भी देखो यात्रा के योग है, ये सारे पॉजिटिव योग है जो मैं आपके हथेली के माध्यम से दिखा रहा हूँ। और यहाँ से भी देखो एक प्रोग्रेस लाइन कितनी बड़ी सी एक प्रोग्रेस लाइन ये हो गई। यहाँ से देखो मतलब अद्भुत योग है और सहयोग भी जबरदस्त है। ये देखो एक प्रोग्रेस लाइन, और यहाँ से भी देखो एक प्रोग्रेस लाइन बनी हुई है, यहाँ से भी एक बड़ी सी प्रगति के योग से बने हुए हैं, आगे भी प्रगति के योग से बने हुए हैं, यहाँ भी देख लो। और फिर यहाँ से भी देख लो आपके प्रगति के योग है, और बचपन में भी हल्की हल्की थी, आपके जन्म के बाद आपके घर में तरक्की ज़रूर से हुई होगी। और पॉजिटिव योग में देखो तो आपकी एक स्क्वायर बनी हुई है बृहस्पति पर, तो और आपकी पॉजिटिव में देखो तो भाग्य रेखा और अच्छी है, शानदार है। यहाँ से भी देखो एक आपकी भाग्य रेखा का ब्रांच है। तो इतने पॉजिटिव अवस्था में आपको तरक्की क्यों ना मिले ज़िंदगी पर, ज़रूर मिलेगी आपको तरक्की, सारे के फल को बताया जाएगा। तो ये थी आपकी पॉजिटिविटी। अभी चलते इनके नेगेटिविटी की तरफ। देखिए कुछ नेगेटिविटी आपके अंदर है, तो मैं आपके पहले प्रश्नों को सुनना चाहूँगा, फिर इस नेगेटिविटी पर विचार करना चाहूँगा, क्योंकि वो वहाँ पर ज़्यादा काम आएगी। सबसे पहला क्वेश्चन था यूपीएससी को लेके क्या योग दिख रहे हैं आपको, क्या गुरुजी मेरी यूपीएससी में सफलता मिलेगी हमें? तो देखो ये एक बहुत बड़ा जॉब है, ये एक नॉर्मल जॉब नहीं है आपके लिए, नो डाउट बहुत शानदार है, बहुत शानदार है। कुछ नेगेटिविटी ना ज़्यादा आप में है जो आपको परेशान कर सकती है, ज़्यादा इन द सेंस ऑफ समझने का कोशिश करिए। आपकी बुद्ध फिंगर छोटी है तो प्रारंभिक समय में निर्णय लेने में बहुत परेशानी होती है। दूसरा इंट्रोवर्ट वाली नेचर है, इस केस में इंसान बहुत साई नेचर के होते हैं और आप एग्जाम क्वालिफाई कर लो यूपीएससी का, क्योंकि आपके हथेली पर बहुत ही अच्छी अवस्था बनी हुई है, भाग्य रेखा भी अच्छी है, सूर्य रेखा भी अच्छी है, जो मैं बता रहा हूँ आपको। तो ऐसे व्यक्ति एग्जाम क्वालिफाई कर भी लेना तो इंटरव्यू में बहुत प्रॉब्लम आती है आपको, क्योंकि बुद्ध फिंगर से आपका कहीं ना कहीं कम्युनिकेशन जुड़ा हुआ है और साई नेचर से कहीं ना कहीं ये चीज़ें तो स्पष्ट हो जाती हैं कि कोई भी बड़े संस्थान में आपको जाने के लिए आप में बोल्डनेस होना ज़रूरी है। साई नेचर रख के आप किसी भी बड़े संस्थान में नौकरी नहीं कर पाओगी। तो इसके लिए ये आपकी एक नेगेटिविटी, इस पर आपको वर्क करने की आवश्यकता है। बाकी पॉजिटिव पॉजिटिव बहुत आपके हथेली पर है, यही एक नेगेटिविटी है। इनके हथेली पर 90% पॉजिटिव चीज़ें हैं, 10% की नेगेटिविटी है। और जिस नौकरी के लिए आप जाना चाह रही हैं इस चीज़ को आप ख़त्म कर सकती हैं क्योंकि आपके अंदर 90% पॉजिटिविटी है। समझने का प्रयास करिएगा, आपके अंदर 90% पॉजिटिविटी है, आप इस नॉर्मल नेगेटिविटी को खुद से ख़त्म कर सकती हैं। करना कुछ नहीं है, उपाय का भी चर्चा मैं अभी ही करने वाला हूं। एक तो अपने कॉन्फिडेंस को बूस्टअप करना है, इसके लिए एक वन एंड ओनली उपाय है सूर्य को जल देना। इसके उपरांत कुछ भी उपाय सटीक नहीं बैठता जिंदगी पर, तो सूर्य को जल देना स्टार्ट करिए। आपकी जो नेगेटिविटी है ना, आपकी जो साई नेचर है, आपकी जो कह सकते हैं कि आप बातों को दूसरे के समक्ष रखने में परेशानी आती है आपको, तो वो सारी चीज़ें खत्म हो जाएगी, गारंटी हमारी है। पहला तो ये उपाय करना है। दूसरा, आपको लोगों से इंटरेक्ट करना है और कहीं ना कहीं अच्छे तरीके से बात करने सीखना है। बात करने सीखना इन द सेंस ऑफ कि आपको इंटरेक्ट करना है और आपको अपनी भावनाओं को समझाने के लिए हर वो संभव प्रयास करना है जो अभी आप नहीं कर रही हैं।
तो ये दो चीज़ अगर आपने कर लिया तो आपकी यूपीएससी होने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। यहाँ पर मैं चांसेस डिनोट कर रहा हूँ क्योंकि ये दो चीज़ तो आपको करना है। सेकेंडली, कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट नहीं होता। और थर्डली, आपको अट्ठारह अट्ठारह घंटे मेहनत करना है, मैक्सिमम टाइम आपको किताब के पीछे लगाना है, कोशिश करना है कि अपने इंटेलिजेंस, जो आपकी इंटेलिजेंस लेवल आपके माइंड पर जो मुझे दिखा रही है, आपकी जो लाइन ऑफ एजुकेशन है, आपकी जो सूर्य रेखा है, आपकी जो fateline है, इस सारों का आपको फल लेना है। और फल कैसे लेना है? मेहनत करके। मेहनत करना है, जान लगा देना है, ये काफ़ी ज़रूरी है। ठीक है, तो ये दो चीज़ आप करिए, आपकी बेनिफिट ज़रूर से होगी, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। यही एक नेगेटिविटी थी जो आपको परेशान कर रही है। और दूसरा, आपकी हथेली बहुत शानदार है, आप इस चीज़ से जितना जल्दी हो निकलो, आपकी तरक्की होगी। एंड सेकेंड वन का मैं बात करूँ, भाई आपकी तेईस वर्ष की आयु है। और मैं आपको एक चीज़ मैंने और भी कहा था पर्सनली जब हमारी बात हुई थी कि आप छोटा नौकरी का भी प्रयास करो, ये भी काफ़ी ज़रूरी है आपके लिए। इनकाउंटर करते रहो जॉब को लेके, आपकी सफलता ज़रूर मिलेगी, क्योंकि एक बहुत ही अच्छा समय मैं देख पा रहा हूँ आपकी हथेली पर से। ये देखो यहाँ पर से, ये एक दिक्कत थी नॉमिनल सी आपकी तेईसवें साल की आयु में, पच्चीसवें साल में एक बड़ी तरक्की, अट्ठाईसवें साल में एक बहुत ही उम्दा तरक्की है, जो कहीं ना कहीं अट्ठाईसवें साल वाली तरक्की जो है ना, ये बहुत शानदार है, बहुत शानदार है। और ये तरक्की अगर आपको मिल गई ना तो बहुत चांसेस हैं कि आपकी उच्च अधिकारी पद की प्राप्ति आपको हो। लेकिन अभी से आपको अपना बिल्ड करना पड़ेगा, अभी से नींव डालना पड़ेगा, अभी से प्रयास करना पड़ेगा। तो प्रयास निरंतर करें आप, और जो चीज़ें मैंने आपको बताई हो वो करो। एक और आखिरी उपाय आपको करना है, सूर्य को जल देना है, इसके उपरांत आपको कुछ भी नहीं करना है। यही उपाय आपके लिए सटीक है, तीन सौ पैंसठों दिन करना है। एक चीज़ और आप करो, चूंकि आपकी एक जो है ना माइंड रेखा का ब्रांच आपके बृहस्पति पे गया है, थोड़ा इंसान को बहुत इंडिपेंडेंट बनाता है, तो चीज़ों को सहजता से समझने का प्रयास करें आप। आप दूसरे की बातें थोड़ा सुना भी करें, चाहे आपको गुरु हो या आपके माता पिता हो। आप अपनी मन की मालकिन है, यहाँ से एक चीज़ें मुझे दिख पा रही हैं। और सेकेंडली मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपकी जो बृहस्पति है, यहाँ से आपको बृहस्पतिवार का भी पूजा ज़रूर से करना चाहिए, व्रत और कथा को लेके। बहुत अच्छी कामयाबी आपको मिलेगी और बहुत जल्दी कामयाबी मिलेगी। मैं जो आपकी तरक्की को देख पा रहा हूँ पच्चीसवें साल में है, उसके बाद से भी हल्के हल्के से बने हुए हैं, और आपकी अट्ठाईसवें साल में बहुत बड़ी प्रगति है। तो बस मेरा यही आपसे एक रिक्वेस्ट है और यही आपसे एक गुजारिश भी है कि आप चीज़ों को समझने का प्रयास करें और अपने कम्युनिकेशन स्किल पर वर्क करें। मैं बोल रहा हूँ कि आप मेहनत करके एग्जामिनेशन को क्वालिफाई ज़रूर से कर लोगी, लेकिन इंटरव्यू में आपको प्रॉब्लम आ जाएगी। तो बस यहाँ पर से आपको वर्क करना है, जहाँ पर वर्क करना है वहाँ करो, ज़रूरी है आपके लिए। तो चलिए जी, इनके कुछ प्रश्न थे, बाकी और भी कुछ प्रश्न थे इनके। तो इनके प्रश्न थे आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी। तो देखो मस्त खतरनाक ज़बरदस्त रहेगी, क्योंकि आपकी भाग्य रेखा में कोई कहीं संदेह नहीं है, मस्त एकदम ज़बरदस्त है।
और प्रोग्रेस लाइन बनी हुई एक नॉमिनल तेईसवें वर्ष में दिक्कत थी, उसका प्रोग्रेस लाइन भी कहाँ आपकी कमी है। बड़ी बड़ी तरक्की है तो ये तरक्की तो देती है, ज़िंदगी मस्त कटने वाली है आपकी बिना किसी टेंशन के। और मैरिज लाइफ भी आपकी अच्छी रहेगी। यहाँ पर थोड़ा सा ना मैरिज के समय कुछ चीज़ों का ध्यान रख लेना, मैरिज के समय प्रॉपर तरीके से कुंडली या हस्तरेखा मिला के ही शादी करना अच्छा रहेगा आपके लिए। अभी मैरिज के लेके सोचो भी मत। और एक मैं आंशिक जानकारी आपको दे दूं, आपकी मैरिज लाइफ बहुत ही शानदार रहने वाली है, इसमें कोई डाउट नहीं। अभी मैरिज में टाइम है, तो फिलहाल अभी आप अपने पढ़ाई के विषय में सोचें, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, बाकी अभी इनके हथेली का जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों का स्पष्ट रूप से कवर किया जाएगा, तो निश्चिंत रहें आप, आपके सारे ही क्वेश्चंस को बारीकी के साथ कवर किया जाएगा, गारंटी हमारी है। आइए चलते हैं इनके हथेली के और भी चीज़ों को देखते हैं। बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत अवस्था इनके हथेली पर मौजूद है। अभी तो बहुत से चीज़ों को मैंने दिखाया भी नहीं, अभी तो मैं दिखाऊंगा। तो सबसे पहले देखिए आप, इनकी रेक्टेंगल तो नहीं, स्क्वायर स्पाम सी आ रही है। तो व्यक्ति जिद्दी होते हैं, अपने कार्य क्षेत्र में ज़रूर से आगे बढ़ते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। मध्यम एज के बाद इनको ज़रूर से तरक्की मिलती है, ये कंफर्म है, ये कंफर्म है। गुलाबी हथेली आपकी है तो इस केस में धन को अट्रैक्ट ज़रूर से करती है, व्यक्ति के पास पैसे की दिक्कतें नहीं सी आती, ये भी कंफर्म है। तीसरी चीज़ का मैं परिचय कराऊं तो स्ट्रांग आपके प्लैनेट्स हैं, इवन सारे ही प्लैनेट्स, तो ये भी एक बहुत ही उम्दा अवस्था है। तभी मैंने यूपीएससी जैसे एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए भी आपको हाँ कर दिया। ये भी एक बहुत खूबसूरत बात है। राज्यों की प्राप्ति आपकी 70% है, जिंदगी मस्त बीतने वाली है आपकी, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर चलते हैं इनके थंब की तरफ। तो देखो एक अधिकारी वाला थंब तो इनका ज़रूर से है, ज़रूर से है। अंदर से थोड़ी कमज़ोर हैं आप, अंदर से थोड़ी कमज़ोर हैं। इस केस में व्यक्ति घबराते हैं, घबराहट की समस्या रहती है, इसको आप बहुत ही आराम से निकाल सकती हैं। और इसका वन एंड ओनली उपाय, और ये रामबाण ही मैंने आपको दे दिया है, सूर्य को जल देने से ये सारी नेगेटिविटी आपके ख़त्म से हो जाने हैं। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति अच्छी है, डिज़ायर्स के बहुत ही उम्दा योग हैं। देखो एक क्वेश्चन होता है सार्थक, एक क्वेश्चन होता है निरर्थक। अगर कोई अच्छा हाथ वाला व्यक्ति ये क्वेश्चन कहता है या पूछता है कि गुरुजी मैं ये बड़े पद पे जा पाऊंगा, तो मुझे कहीं ना कहीं उनकी बातों से सार्थकता नजर आती है। और कोई ऐसा व्यक्ति एक प्रश्न को पूछता है ना, तो वो बस पानी में ढेला मार रहा है, समझने का प्रयास करिएगा, जिसके हाथ पे कोई भी चीज़ सही नहीं है। तो मैं तो ये देख के समझ जाता हूँ, हालांकि मैं इस चीज़ का अवेयरनेस दे देता हूँ वीडियो में, या मैं इस चीज़ को बता देता हूँ कि आप यूजलेस की तरह क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आप एमलेस हैं, पहले आप एम को बनाइए। तो इनकी हथेली जो है ना, मुझे एमलेस नहीं एम वाली दिखी। और इतनी अच्छी हथेली के बाद अगर ये कुछ बोल रही हैं तो इनके बातों में वेटेज है। इस बात को मैं और समझाता हूँ आपको। अगर चलिए बहुत अच्छे एग्जाम्पल से समझिए आप, कोई बहुत अमीर व्यक्ति है, कोई बहुत गरीब व्यक्ति है, तो अमीर व्यक्ति अगर कोई चीज़ बोलेगा तो कहीं ना कहीं आप उसका इंपॉर्टेंस ज़्यादा देंगे, ये ह्यूमन नेचर है। गरीब व्यक्ति बोलेगा तो आपको लगेगा कि ऐसे ही बोल रहा है, और वाजिब भी है, उसके पास पैसा रहेगा तभी तो वो लगाएगा, और जिसके पास पैसा है वो तो लगा सकता है। तो अगर आपकी हथेली बहुत शानदार है और आप किसी विषय में क्वेश्चन कर रही हैं या कर रहे हो तो कहीं ना कहीं इसमें सार्थकता आती है। अगर आपकी हथेली पर बहुत गड़बड़ी है, आप फ्रॉड हो, आप बुड़बक हो, आप लेल्हा हो, तो उस केस में आपके जो भी क्वेश्चन आप मेरे से करोगे तो वो कहीं ना कहीं निरर्थक रहेगा। तो उस चीज़ को तो मैं समझ ही पाता हूँ और कोशिश ही करता हूँ वीडियो में ये चीज़ बता देने का। दूसरा मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि इनकी जो हथेली है, ये बातें मैंने अभी इसलिए छेड़ी क्योंकि ये जो क्वेश्चन मेरे से कर रही हैं, ये इसमें सार्थकता मुझे ज़रूर से दिख रही, डिज़ायर्स के बहुत ही अच्छे योग है। और दूसरी आपकी यवाकृति मौजूद है, व्यक्ति को जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी मिल जाएगा। और स्ट्रांग थंब है, ये थंब अधिकारी बला ज़रूर से है, इसमें कोई संदेह नहीं, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है। देखो सभी चीज़ आपके हथेली पर अच्छी है, कोई नेगेटिव नहीं है। जिस नेगेटिविटी की तरफ मैंने आपको परिचय कराया ना, बस उस पर थोड़ा ध्यान दे देना, जिंदगी मस्त खतरनाक हो जाएगी। और आप जरूर आके कमेंट करना जब भी आपका जॉब हो जाए। तो बहुत ज़बरदस्त आपकी थंब है, इस केस में व्यक्ति को तरक्की ज़रूर से मिलती है, ज़बरदस्त। थोड़ी सी डरेंगी आप तो उस पर थोड़ा नियंत्रण करिए। समझदारी के लूप भी ठीक है, बुद्ध फिंगर ही छोटा हो गया, यही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो गई। तो प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है, प्रॉब्लम अब देखो सबके हाथ पर सब चीज़ पॉजिटिव नहीं रहता। अब थोड़ी नेगेटिविटी भी होनी चाहिए ना, जब आपके लाइफ पर थ्रिल नहीं रहेगा, जब आपके लाइफ पर कंपटीशंस नहीं रहेगा, जब आपके लाइफ पर आपको सब चीज़ ईजी वे में मिल जाएगा ना, फिर भी मज़ा नहीं आएगा आपको। तो थोड़ा सा थ्रिल होना चाहिए, थोड़ा सा मेहनत होना चाहिए, थोड़ा सा एक डर तो होना चाहिए ना कि मुझे क्या नहीं मिलेगा क्या। तो बस समझ लीजिए आप। तो जब आपकी इसको वर्क करो, इसको ठीक करो, और बाकी आपकी अच्छाई बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी व्यक्ति हो आप, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं है। थोड़ी थोड़ी इंट्रोवर्ट साई नेचर है आपका, इस केस में थोड़ा साई नेचर होता है लोगों का, ये जो लाइंस मैं बता रहा हूँ आपको, तो थोड़ा इसको इस पर वर्क करो आप, क्योंकि आप जिस पद के लिए पूछना चाह रही हो, जिस पद के लिए आप प्रयासरत हो, कार्यरत हो, उसके लिए तो ये नेचर तो आपको छोड़ना पड़ेगा। बाकी स्ट्रांग आपकी खड़ी लाइंस आपके हथेली पर मौजूद है। इस केस में व्यक्ति बहुत क्रिएटिव होते हैं, क्रिएटिविटी तो हद से ज़्यादा होती है आपकी। बृहस्पति फिंगर छोटी है चूंकि ये हल्की टिंड कर गई ना, और सन फिंगर बड़ी है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती, सन और सैटर्न के अटैचमेंट है तो व्यक्ति कैलकुलेटिव भी होते हैं, धार्मिक आस्था भी आपके अंदर ज़रूर से रहते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। ईश्वर के प्रति एक अच्छा प्रेम रहता है आपके अंदर। बुद्ध फिंगर का छोटा होना प्रारंभिक समय में लापरवाही को भी दर्शाता है, तो लापरवाही नहीं होनी चाहिए, और जो चीज़ मैंने आपको कहा है उस पर वर्क ज़रूर से करें आप। बाकी फैले फैले फैलेंज आपके सारे के अच्छे हैं, ये भी एक बहुत ही अच्छी अवस्था है। इस केस में व्यक्ति सक्सेसफुल जरूर से बनते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। तो फिंगर आपका काफ़ी अच्छा जो कि मैं देख पा रहा हूँ। अभी चलते हैं इनके प्लैनेट्स की तरफ जो कि बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। सबसे पहले देखिए बृहस्पति, तो ये लाइंस ना थोड़ा सा अनबन कराती है आपके पारिवारिक मामले में। आपके पारिवारिक मामले में जैसे आपके बहुत रिलेशंस के मेंबर होते हैं ना, वो कोई भी हो सकते हैं, चाचा ताऊ कोई भी कोई भी। तो इस केस में थोड़ी सी अनबन की स्थिति रहती है, बहुत इंडिपेंडेंट है आप, और इंडिपेंडेंसी इतनी ज़्यादा है ना कि हालांकि बृहस्पति आपकी अच्छी तो समझदारी भी है, लेकिन इंडिपेंडेंसी इतनी ज़्यादा है और बुध फिंगर छोटी होने की वजह से कभी-कभी इंसान से गलतियां हो जाया करती हैं। तो बस उसका आपको ख्याल रखना है, बातों को सहजता से समझना है।
फिर देखिए यहाँ पर से आपकी कुछ परोपकार के तो बहुत ही अच्छी लाइन है। तो देखो दिल से तो बहुत अच्छी हो, लोगों की मदद करने के लिए एक अच्छी फीलिंग्स है आपके अंदर। तो मैं चाहूँगा भी कि आपका नौकरी ज़रूर से हो, ये हमारे लिए और आपके कार्य क्षेत्र में जो भी व्यक्ति रहेंगे उनके लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी रहेगा, क्योंकि अच्छे इंसान को अच्छा पद मिले तो बहुत ही अच्छा है। तो सारे जो मैं नॉर्म्स देख पा रहा हूँ, सारे जो मुझे दिख पा रहा है, इस केस में अगर आपको कोई सफलता मिलती है इतनी बड़ी तो आप ज़रूर से अच्छा काम करोगे। तो बस थोड़ा वर्क कर लो, मेहनत तो करना पड़ता है ना। आपकी एक स्ट्रॉन्ग स्क्वायर आपके हथेली पर तो अथॉरिटी पोस्ट की प्राप्ति ज़रूर से कराती है। इवन दो दो स्क्वायर है तो ये बहुत खूबसूरत चीज़ है आपके हथेली पर। तो बृहस्पति काफ़ी अच्छा अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ा पाएँगी, बस इस बात को समझ लेना है कि मुझे बढ़ाना है और करने के लिए स्टार्ट कर देना है। तो ज़बरदस्त बृहस्पति आपको वैल्यू मान सम्मान भी ज़रूर से मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये वाली थोड़ी प्रॉब्लम इंडिपेंडेंट नेचर को थोड़ा ख़त्म करो और कोशिश करो कि बातों को समझना है और समझ के करना है। फिर देखिए यहाँ पर से ही दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती है, मेहनत में किसी प्रकार का संदेह नहीं है। और fateline की अगर मैं बात कर लूँ इनके हथेली पर तो यहाँ से एक और चालू सी हुई है। और अगर आप क्लियर कट फील करेंगे तो ये वाली एक देखो, ये वाली एक देखो। और कुछ विदेशी यात्राएं भी आपके जीवन पर ज़रूर से हैं, कुछ बड़ी यात्राएं ज़रूर से आपकी ज़िंदगी पर हैं। तो ये भाग्य का साथ तो आपको ज़रूर से मिला है। यहाँ से एक लाइन आपके जो ना बृहस्पति पर भी गई हुई है। तो सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के बहुत ही अच्छे योग है। एक नॉमिनल डिस्टर्ब शुक्र वाले आपके हथेली पर है। इस केस में मूड स्विंग की प्रॉब्लम होती है तो कंसंट्रेशन बनाने का प्रयास करें और आपके अंदर वो पोटेंशियल है कि आप ज़रूर से बना सकती हो, बस उसको कर लेना है, बना लेना है। बाकी भाग्य रेखा बहुत शानदार है, जिंदगी के लास्ट तक आपको बढ़िया एकदम फायदा मिलना है। शुक्र बड़े थोड़ा डिस्टर्ब है तो माइंड पर नहीं लगाना है, नहीं सोचना है। बाकी लाइन ऑफ एजुकेशन तो एक से ज़्यादा बहुत इंटेलिजेंट है आप। इस इंटेलिजेंस लेवल का आप फ़ायदा उठाओ। ये जो इंटेलिजेंस आपकी माइंड मुझे बता रही है, आपकी माइंड की जो इंटेलिजेंस है वो बहुत शानदार है। तो इसका बेनिफिट कैसे उठाना है आप खुद समझो और आप पढ़ाई करो और लाइन ऑफ एजुकेशन यहाँ से आके जुड़ रही है तो ये एक बहुत बड़ी बात है। ये बहुत कम हथेली पर देखने को मिलती है। इस केस में इंसान कोई भी चीज़ को देखता है उसको चीज़ें समझ में आ जाती है, याद सी हो जाती हैं। स्मरण शक्ति आपकी बहुत अच्छी रहती है, बेसिक नॉलेज आपका बहुत बढ़िया रहता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। बस थोड़ा सा ना आपको एफर्ट भी डालना है, बिना एफर्ट के कोई बेनिफिट नहीं होता लाइफ पर। फिर देखिए कि स्ट्रांग आपकी सूर्य रेखा, स्ट्रांग सूर्य रेखा ये आपके मान सम्मान को दर्शाती है जो कि आपको ज़बरदस्त मिलने वाला है, इसमें कोई डाउट नहीं है और कोई क्रॉस नहीं है, फालतू की बातें दिमाग में नहीं रखनी है। एक और सूर्य रेखा का ब्रांच देखो स्ट्रांगली यहाँ से आके अटैच्ड है और यहाँ से भी आके एक और ब्रांच से निकला हुआ है, तो आपको उच्च स्तरीय पद की प्राप्ति जरूर से मिलेगी। यहाँ पर से भी एक सूर्य रेखा देखो क्या मस्त है, तो वीणुमा आकृति बनी है। ये एज आपकी सत्ताईस अट्ठाईस वर्ष की ज़रूर सी है या छब्बीसवें वर्ष कह लो आप, छब्बीसवें सत्ताईसवें की है। इस केस में आपको तरक्की मिलेगी, थोड़ा मेहनत, थोड़ा पेशेंस।
थोड़ा थोड़ा समझदारी से काम को करना, आपकी तरक्की आप लिखवा के लाए हो, ये मैं कह रहा हूँ आपको, ये कंफर्म है। ज़बरदस्त सूर्य रेखा इनके हथेली पर मौजूद, इस केस में व्यक्ति को अच्छी तरक्की ज़रूर से मिलती है इनके ज़िंदगी पर, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। तो बस इस चीज़ को समझना है आपको, इस, इसको लाइटली नहीं लेना है आपको। पैतृक संपत्ति का अच्छा साथ आपकी ज़िंदगी पर जो हमें बता रही है आपकी हथेली, और बाकी यहाँ से एक लाइन आपकी चल रही है आपकी मंगल की तरफ। इस केस में व्यक्ति को प्रॉपर्टी वगैरह का सुख भी मिलता है, बाकी सन मरकरी अच्छी, तो बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली महिला है आप और घर को संभालने वाले भी, तो उसे स्ट्रांग आपकी बुद्धि पे लाइंस है। इस केस में कंफर्म समझो इंसान बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, इंटेलिजेंस लेवल में किसी प्रकार की कमी नहीं है। तो ज़बरदस्त आपका सन मरकरी है। दूसरा मैंने आपको बताया सूर्य रेखा पर जो ब्रांचेस है ना, ये अद्भुत है, ये अद्भुत है, आश्चर्यजनक है। तो बस आपको इसका बेनिफिट लेना है, जैसे मेहनत करके लेना है। और मंगल आपकी काफ़ी अच्छी, यहाँ पर से कुछ एक लाइन है, तो एक नॉमिनल सी लाइन है, फिर भी आपको थोड़ा संभल के रहना है। डिसीजन मेकिंग आपको अपने छब्बीसवें वर्ष तक या अट्ठाईसवें वर्ष तक सोच के चलना है डिसीजन मेकिंग को लेके। और इस चीज़ में क्या होता है ना, दोनों मंगल आपकी बहुत अच्छी एनर्जी तो बहुत अच्छी रहती है, ये लाइन थोड़ा धोखा के योग को इंडिकेट करते हैं, तो फालतू के लफड़े में नहीं पड़ना है, अपने ऊपर नियंत्रण रखना है। साथ साथ आपकी जो मंगल इतनी खतरनाक है ना, इंसान को एनर्जेटिक बनाती है बहुत ज़्यादा, प्रॉपर्टी से अच्छा खासा धन लाभ होगा आपको, और प्रशासनिक विभाग में जाने के भी बहुत ही अच्छे चांसेस हैं। लॉजिकल है, स्वास्थ्य अच्छी रहेगी, जल्दी किसी प्रकार की परेशानी नहीं होगी। स्ट्रांग मंगल, चंद्रमा भी अच्छी है और चंद्रमा पे कुछ अद्भुत अवस्था है। ये देखो एक लाइन, और यहां पर से बनने वाला एक स्टार, ये अद्भुत है। व्यक्ति को विदेशी धरती से धन लाभ या घर से दूर का तरक्की जरूर से करा देता है, इसमें कोई डाउट नहीं है, इसमें कोई संदेह नहीं है। और बाकी देखो तो कुछ यात्रा के लाइंस भी आपके तले पर, इस केस में कुछ यात्राएं आपकी ज़िंदगी पर ज़रूर से होती है। fateline आपकी चंद्र से गई है तो आर्टिस्टिक क्वालिटी रहती है। यहाँ पर से एक लव मैरिज के भी चांसेस आते हैं, लेकिन अभी आपका डिसीजन मेकिंग अच्छा नहीं है तो चीज़ों को समझ के करना। बाकी मैं तो आपको बता ही रहा हूँ इस चीज़ को। दूसरी आपकी एक स्टार बन रही है आपके चंद्र पर्वत पर, ये क्या दर्शाता है? ये व्यक्ति को पानी से जुड़े हुए चीज़ में धन लाभ दर्शाता है, घर से दूर की उन्नति दर्शाता है, विदेशी धरती से धन लाभ को दर्शाता है। और आपके व्यापार अगर आप करोगे तो पानी से जुड़ा हुआ, लोगों से जुड़ा हुआ व्यापार में तरक्की, क्योंकि एक बुद्ध रेखा के ब्रांच आपके चंद्रमा पे गई है और एक ब्रांच आपकी देखो सीधा मंगल पे जा रही है। तो इस केस में कंफर्म समझ लो कि व्यक्ति की प्लॉटिंग वगैरह से, रियल एस्टेट से, जमीन जायदाद से बेनिफिट होता है। और यहाँ से भी एक लाइन अटैच्ड होकर आपकी गई है बुद्ध की तरफ। तो इस केस में बुद्धि से जुड़े हुए कार्य में भी आपको तरक्की ज़रूर से मिल सकती है आपकी ज़िंदगी पर। ये आपकी हथेली मुझे कंप्लीटली बता रही है, ये यहाँ पर से भी देखो हल्की सी निकली है। तो ये तो बहुत ही अच्छी अवस्था आपके हथेली पर मौजूद है, इंसान को तरक्की ज़रूर से मिलती है। तो ये इनके चंद्रमा पर बनने वाले कुछ पॉजिटिव इंडिकेशंस थे। बाकी देखो तो यहाँ पर से केतु पर्वत पर स्टार बन रहा है, ये तो अद्भुत है, अद्भुत है। और यहाँ पर से देखो तो आपकी एक जो है ना फिश नुमा आकृति तो मुझे लग रही है ये बुद्ध रेखा के साथ है। इस केस में क्या होता है ना कि व्यक्ति की पानी से जुड़े हुए काम में तरक्की मिलती है, अगर इससे जुड़ा हुआ आप काम करोगे तो आपको बेनिफिट जरूर से मिलेगा, जरूर से। कुछ यात्रा के अच्छे खासे योग आपके तले पर थे, तो जिंदगी के लास्ट में यात्राएं भी होंगी, आकस्मिक धन लाभ को दर्शाता है आपका स्टार साइन केतु पर्वत पर।
तो ये जीवन रेखा के विषय में कुछ बातें अभी मैं बताऊँगा आपको। शुक्र काफ़ी बढ़िया है तो ज़िंदगी बहुत अच्छी बीतती है। शुरुआती दौर में थोड़ा सा स्ट्रेस है आपकी ज़िंदगी पर, तो थोड़ा सा संभल के रहना, लेकिन मनी मैनेजमेंट के लाइंस जो है ना बहुत खूबसूरत है। इस केस में इंसान के पास पैसे की दिक्कतें नहीं आती, कहीं ना कहीं इसकी नेगेटिविटी को ये ज़रूर से दूर करता है। और लग्जरी के प्रॉपर लाइंस तो देखो बहुत ही अच्छी अवस्था आपके हथेली पर मौजूद है, गद्देदार अवस्था है, सब कुछ पॉजिटिव वे में जा रहा है, तो तरक्की आपको क्यों नहीं मिलेगी। ये स्ट्रेस जो है ना यहाँ पर से आपको अपने ऊपर नियंत्रण करना है, फालतू के लफड़े में नहीं करना। बार बार मैं इस चीज़ को बोल रहा हूँ, समझ लेना। और फिर देखिए इनके तले पर यहाँ पर से कुछ स्क्वायर नुमा आकृति का फॉर्मेशन है, तो लग्जरी का सुख तो आपको जरूर से मिलने वाला है। और मंगल रेखा तो क्या बोलूं मैं, मतलब ये ऐसा बहुत कम हथेली पर देखने को मिलता है। एक से ज़्यादा मंगल रेखा और एक्यूरेट स्वस्थ जीवन व्यतीत करेंगी आप, बहुत भाग्यशाली हैं आपके घर वाले या जिनसे आपकी शादी होगी। जबरदस्त आपकी मंगल रेखा, आयु दीर्घायु है, जल्दी किसी प्रकार की स्वास्थ्य की परेशानी नहीं होगी। और स्ट्रांग जीवन रेखा, मतलब 75 प्लस की आपकी आयु, आयु में कोई टेंशन नहीं है, स्वस्थ जीवन व्यतीत करेंगे, एनर्जी भी बहुत अच्छी है, मंगल भी शानदार है, सैनिक के समान आपके अंदर एनर्जी है। और प्रशासनिक विभाग में अगर आप नौकरी करती हो या आपकी जॉब होती है तो आपको बेनिफिट जरूर से मिलेगा, बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो ज़बरदस्त आपकी मंगल, यहाँ पर से एक स्टार भी है, मतलब क्या बात है। और यहाँ पर से एक आपकी स्क्वायर भी है, मतलब अद्भुत है, अद्भुत है, ज़बरदस्त है। तो इस केस में व्यक्ति को धन लाभ जरूर से होता है जमीन जायदाद को लेके। तो मस्त आपकी मंगल कंडीशन, जीवन रेखा भी मस्त, आयु दीर्घायु है। और अभी आपकी जो तरक्की का जब मैंने बताया आपको 25वें वर्ष से तरक्की है, इक्कीसवें वर्ष में भी कुछ प्रगति के योग थे। बचपन से आपके जन्म के बाद आपके घर में तरक्की जरूर हुई होगी और कुछ स्ट्रेस रहा होगा, वो नॉमिनल सा स्ट्रेस है, एक नॉमिनल तैंताईस वर्ष में कुछ दिक्कत थी। 25 में प्रगति का योग है, 28 में भी एक प्रगति का योग है। ये देखो कंप्लीटली, ये यहाँ पर 25 में है और यहाँ पर से 28 में, ये 24 की भी प्रगति है, 25 की भी है, 28 की भी आगे भी बढ़ रही है। और फिर जीवन स्मूथ है। फिर आपकी देखो तो एक स्ट्रांग तरक्की 40 ईयर्स के राउंड की है और 42 में भी है, 44 में भी है। फिर ये देखो 50 ईयर्स में भी बड़ी तरक्की का योग है। फिर आपकी 42 से कुछ यात्राएं आपकी बड़ी सी हो सकती है ज़िंदगी पर, फिर यहाँ से भी आपकी यात्राएं सी हो सकती हैं आपके ज़िंदगी पर 55 ईयर्स के राउंड। फिर यहाँ से भी देखो एक बड़ी तरक्की के योग है जो बुद्ध रेखा का काम कर रही है। तो मतलब ज़िंदगी तरक्की में निकलेगी, आगे भी ज़िंदगी पर यात्राएं होंगी। यहाँ से भी एक ट्रायंगल नुमा आकृति का फॉर्मेशन है, तो तकरीबन सत्तरवें वर्ष के बाद कुछ प्रॉपर्टी वगैरह आप ज़रूर से बना पाओगी। तो ये पूरे इनके ज़िंदगी का डिस्क्रिप्शन था, डिटेल्स था। तो आपकी यहाँ पर से एक ट्रायंगल भी मुझे दिखा, तो ये भी एक अद्भुत योग है, ये भी एक अद्भुत योग है। तो मतलब तरक्की कंप्लीटली, अभी जो रिसेंट तरक्की मैं आपके 28 साल तक ज़्यादा देख पा रहा हूँ और 40वें वर्ष से भी आपका गोल्डन पीरियड जरूर शुरू होगा। उसके पहले भी हल्के हल्के से बने हुए तो 36वें में भी एक प्रगति के योग थे, लेकिन रिसेंट तरक्की आपके अट्ठाईसवें तीसवें तक है। तो बस मेहनत कर लो, आगे बढ़ जाओ। अभी चलते हैं माइंड रेखा। स्ट्रांग माइंड रेखा, दिमाग की तो बहुत तेज है आप, लेकिन ये लाइंस थोड़ा आपको इंडिपेंडेंट बनाता है, थोड़ी सी अनबन रहती है पारिवारिक मामले में और थोड़ी कुछ दबाव के योग थे आपके ज़िंदगी के आपके चौबीसवें साल तक तो ज़रूर है, हल्के फुल्के नॉमिनल दबाव, उसके बाद तो माइंड रेखा बहुत स्पष्ट है। तो 24 साल के बाद इनकी माइंड रेखा का दुष्प्रभाव खत्म सा हो जाने वाला है, लेकिन उस समय तक थोड़ा परहेज कर लेना, डिग्री पूरे करने के काफ़ी अच्छे योग थे। अगर आपकी जीवन रेखा पर ट्रायंगल्स हो तो आप डिग्री ज़रूर से अपनी पूरी करती हो। तो ज़बरदस्त माइंड रेखा, थोड़ा सा अपने ऊपर कंट्रोल करना है, हार्ट लाइन भी काफ़ी अच्छी, थोड़े इमोशनल नेचर तो है इस केस में, थोड़ी इमोशनल होती हैं आप, लेकिन इतनी भी ज़्यादा नहीं, नॉर्मल। बाकी हार्ट लाइन माइंड रेखा बहुत अच्छी है। विष्णु योग का फॉर्मेशन नॉमिनल साल का दिख रहा है हमें, ये देखो। और स्ट्रांग आपकी माइंड हार्ट लाइन, इंसान दिल दिमाग के बहुत तंदुरुस्त होते हैं, मतलब ज़बरदस्त होते हैं, ज़बरदस्त। तो आपकी माइंड रेखा हार्ट लाइन बहुत ज़बरदस्त आपके हथेली पर, इंसान को बस काम करना, फ़ायदा लेना, ये समझ लो आप। और भाग्य रेखा भी आपकी काफ़ी जानदार, काफ़ी शानदार है। मूलतः 22 वर्ष से सक्रिय थी ये भाग्य, 22 वर्ष से 18 वर्ष से सक्रिय थी, और एक तरक्की जो आपकी 26वें वर्ष में है ना, ये आपको वी नुमा आकृति बनाई हुई है, ये बहुत बड़ी तरक्की आपको देगी। बस इसको समझना है और प्रयास कर लेना है बहुत ज़्यादा आपको। स्ट्रांग सूर्य रेखा तो ये तो आपको तरक्की दिलाता ही दिलाता है। जिंदगी के लास्ट तक दो दो सी भाग्य रेखा मौजूद है, तो पैसे की कहाँ दिक्कत है आपको। और मल्टीपल प्रॉपर्टी के क्या गजब के योग आपके तले पर है, गजब के योग, ये देखो स्ट्रांग। छत्तीसवें वर्ष के बाद डेवलप थे, यहाँ भी देख लो आप। छत्तीसवें वर्ष के बाद मल्टीपल प्रॉपर्टी होने के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं, खुद के द्वारा बनाया जाएगा या आपके भाग्य से आपके घर में तरक्की होगी, जहां भी आपकी शादी होगी या जहां भी आप रहोगी। स्ट्रांग आपकी fateline मतलब अद्भुत है। स्ट्रांग सूर्य रेखा के साथ छब्बीसवें वर्ष तक बहुत ही अच्छा समय आपकी जिंदगी पर प्रयास कर लेना, तरक्की मिल जाएगी। स्ट्रांग आपकी सूर्य रेखा और बुध रेखा तो मैंने बता ही दिया, जबरदस्त है। तो हथेली बहुत शानदार है, आपको एक मनी ट्रायंगल यहाँ से बनाया हुआ है और यहाँ से भी देख लो दो दो इवन है। इस केस में पैसे जमा करने वाली महिलाएं पैसे फालतू के खर्च करने वाली नहीं है। और माइंड रेखा हार्ट लाइन पर कुछ ट्रायंगल जरूर से मौजूद हैं, तो व्यक्ति के नेगेटिविटी को दूर तो कर ही देंगे, ये तो कंप्लीट है, लेकिन फिर भी थोड़ा परहेज करना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। और ये वाली जो है ना, ये वाले स्ट्रांग दो दो भाग्य रेखा, ये तो अद्भुत है, अद्भुत है। तो ज़िंदगी बहुत मस्त है, बस चीज़ों को समझ लेना है, समय के तकाजा को समझना है और उसी अनुसार से कार्य को करना है। तो ये था इनके तले का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे साथ हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।